आप देख रहे हैं MNS NEWS, सच जरूरी है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं MNS NEWSLIVE, आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ मर्शी। तो आइए जानते हैं देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें। शारदीय नवरात्र आज से शुरू, पीएम मोदी समेत इन नेताओं ने दी देशवासियों को शुभकामनाएं। दरअसल आज शारदीय नवरात्रि के प्रथम दिवस पर मां शैलपुत्री की पूजा की जाती है। नवरात्र के पहले दिन दिल्ली सहित देश भर के मंदिरों में भक्तों का तांता लगा हुआ है। नवरात्र के इस पावन अवसर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह और भाजपा अध्यक्ष जेपी नड्डा सहित केंद्रीय मंत्रियों और भाजपा नेताओं ने देशवासियों को नवरात्र की शुभकामनाएं दी है। पीएम मोदी ने एक्स पर शुभकामनाएं पोस्ट करते हुए कहा, नवरात्र के पहले दिन मां शैलपुत्री के चरणों में कोटि-कोटि वंदन। उनसे प्रार्थना है कि देश के जन-जन को शक्ति और समृद्धि का आशीर्वाद दें। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने नवरात्र की हार्दिक शुभकामनाएं देते हुए एक्स पर पोस्ट कर रहा, शक्ति की आराधना के पावन पर्व नवरात्र की समस्त देशवासियों को हार्दिक शुभकामनाएं। माता रानी सभी पर अपनी कृपा बनाए रखे। जय माता दी। नजर डालते हैं एक और खबर पर। भारत के आंतरिक मुद्दों पर ना करे चर्चा, मणिपुर मामले को लेकर ईयू के उपाध्यक्ष को ओम बिरला की खरी खरी। दरअसल लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला ने शनिवार को भारत के आंतरिक मामलों से जुड़े एक प्रस्ताव पर चर्चा करने को लेकर यूरोपीय संसद के उपाध्यक्ष निकोला बियर के समक्ष कड़ा विरोध जताया। बिरला ने भारत के आंतरिक मुद्दों पर यूरोपीय संसद के प्रस्ताव लाने का विरोध किया। जुलाई में बैस्टिल डे परेड के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की फ्रांस यात्रा से ठीक पहले यूरोपीय सांसद ने एक प्रस्ताव अपनाया था, जिसमें भारत से मणिपुर में हिंसा को रोकने और धार्मिक अल्पसंख्यकों की रक्षा के लिए तुरंत कार्रवाई करने का आह्वान किया गया था। ओम बिरला ने जोर देकर कहा कि हर देश और संसद संप्रभु है और उनके आंतरिक मुद्दों पर दूसरों को चर्चा नहीं करनी चाहिए। ओम बिरला ने यूरोपीय संसद के उपाध्यक्ष निकोला बियर के साथ द्विपक्षीय चर्चा भी की। यूरोपीय संसद के उपाध्यक्ष निकोला बियर ने भी ओम बिरला को सूचित किया कि यूरोप चुनौतीपूर्ण समय से गुजर रहा है और उन्होंने भारत से सहयोग मांगा है। बिरला ने अगले साल होने वाले भारतीय आम चुनावों के दौरान लोकतंत्र के उत्सव को देखने के लिए यूरोपीय संसद के उपाध्यक्ष को भी आमंत्रित किया है। नजर डालते हैं एक और खबर पर।
इजरायल हमास युद्ध पर ओवैसी ने दिया फिलिस्तीन का साथ, कहा 70 साल की इजरायल कब्जाधारी बनकर रहा। दरअसल इजरायल और हमास के बीच युद्ध जारी है, जहां भारत से लेकर अमेरिका तक इस युद्ध में इजरायल के समर्थन में है। वहीं वहीं ऑल इंडिया मजलिस ए इत्तेहादुल मुस्लिमीन प्रमुख असदुद्दीन ओवैसी ने इस युद्ध को लेकर मीडिया पर पक्षपात का आरोप लगाया है। चल रहे इजरायल हमास युद्ध पर प्रतिक्रिया देते हुए ऑल इंडिया मजलिस ए इत्तेहादुल मुस्लिमीन प्रमुख असदुद्दीन ओवैसी ने पक्षपूर्णता रिपोर्टिंग के लिए मीडिया पर निशाना साधा और कहा कि इजरायल ने पिछले 70 वर्षों से फिलिस्तीन भूमि पर कब्जा किया है और इन अत्याचारों पर दुनिया चुप है। हैदराबाद में एक सभा में लोगों को संबोधित करते हुए ओवैसी ने कहा, 21 लाख की आबादी वाले गाजा के गरीब लोगों में से 10 लाख लोग बेघर हो गए हैं। दुनिया इस पर चुप है, जिसने मारा है उसे देखो, लेकिन इन गरीबों ने क्या बिगाड़ा है? गाजा ने इन गरीब लोगों ने आपका क्या बिगाड़ा है? मीडिया इस मुद्दे पर एक तरफा रिपोर्टिंग कर रहा है। 70 साल से इजरायल कब्जाधारी रहा है, आप उनका कब्जा नहीं देख सकते, आप अत्याचार नहीं देख सकते। हमास के खिलाफ चल रहे जवाबी हमले के बीच इजरायल रक्षा बलों ने उत्तरी गाजा पट्टी के निवासियों को निकासी गलियारों का उपयोग करके एनक्लेव के दक्षिण हिस्से में स्थानांतरित करने के लिए कहा था। इस पर प्रतिक्रिया देते हुए एआईएमआईएम प्रमुख ने कहा, जब आपके घर में 2 दिन से पानी नहीं है तो आप जिम्मेदार लोगों को कैसे फोन करना शुरू कर देते हैं? गाजा में पीने के लिए पानी नहीं है, खाने के लिए खाना नहीं है, अस्पतालों में दवा नहीं है। यह इजरायली सरकार उन्हें उत्तर से दक्षिण गाजा की ओर जाने के लिए कह रही है। अब आप हमारे चैनल को आपके मोबाइल पर भी देख सकते हैं। मोबाइल में देखने के लिए प्ले स्टोर से MNS NEWS TV app download करें। इंस्टा, ट्विटर, फेसबुक और अन्य सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर हमारा चैनल उपलब्ध है। आप हमारे चैनल को लाइव भी देख सकते हैं W W W dot M N S news T V dot com पर। फिलहाल वक्त हो चुका है दर्शकों ब्रेक का। ब्रेक से लौटने के बाद देखेंगे देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें। नमस्कार।
ये है MNS न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं MNS न्यूज।